एक्स के Q4 के रिजल्ट के पहले क्या अगर कोई इसके अंदर अगर आपके कोई लॉग या शॉर्ट पॉजिशन है तो मेरा क्या व्यू है टेक्निकली इस वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूं डिस्कलोजर डिस्कलेमर ले लिजिए से बे रिजिस्टर नहीं हूं मैं तो जो भी चीज करूँगा उसके खाली आपको एजुकेस्टर पॉफस के लिए लेना है कोई भी बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है मेरे कहने से मेरे सुनने से ना तो आपको बाई करना आ ना तो आपको सेल करना बस आपको ऑपीनियन मिल जाएगा अगर आपको ज़ानन है देखिए कभी भी स्टॉक अगर गिरने के बाद रुख गया और रुखने के बाद उसने दो बार तीन बार अटेम्ट किया गिरने का लेगिन नहीं गिर पाया तो वह उसका स्ट्रेंथ दिखाता है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 134 से लेके 135 की जो जो जोन है यह दो एका दो दिन ट्रेड किया वापस उपर आके क्लोस करना शुरू कर दिया तो यह तो नीचे का आपको पता चलिगा कि maximum to maximum रिस कितना है अभी के लिए current सिनारियो के अंदर वो है 134 का हाँ अगर मार्केट ही अपना जो 52 वी क्लो है वो तोड़ देता है और चलाना तो बात अ बनाता है एक अच्छा बुलिश पैटर है अच्छा सपोर्ट के आसपास गांटर ट्रेड कर रहा है 152 150 150 से लेके 152 यह अच्छा सपोर्ट जो निकल कर आता है यह कांटर के अदर कर दो तरीके से ट्रेड बन सकता है एक उनके लिए जिसने अभी तक कोई पोजिशन नहीं बनाई है और वो चाहता है position बनाना तो वो दो तरीके से बना सकता है कैसे या तो कल result के बाद या आज जबी result आता है result के बाद अगर या आपको 150 से लेके 152 के बीच मिलता है उस point पे buying बनता है stop loss जो आपका होगा maximum to maximum कितना होगा 147 146 का यह आपका stop loss होगा इसके निश्चे का आपको stop loss नहीं रखना है और उसके साथ आप trade को hold कर सकते हो second उनके लिए जो opportunity cost मिस नहीं करना चाते है ऐसा नहीं कि में result के बाद counter डायरे की gap up खुल जाए और उपर जाना शुरू कर दे तो मैं मैं मिस्स कर दू अगर उनके लिए चाहिए तो वह अभी buy कर सकता है stop loss 147 से 146 का ही रहेगा उसने पहले कोई धंग धंग का stop loss नहीं आ रहा हाँ अगर आपके पास यह share है तो आप इसको hold कर सकते है 147 का stop loss के साथ नहीं है जिनको fresh करना है 147 146 के बीच में जाकर अपनी पोजिशन मना सकते है अगर उनको चाहिए तो वह इस काउंटर के अपनी पोजिशन होल कर सकते है इसके पहले कोई stop loss नहीं है short जिने करना है जिन्होंने short कर रहा है उनके लिए अगर आपको छोटा stop loss चाहिए एक दम इमीजेट बेसिस का तो वह कहीना कही निकल के आगा 157 लेकिन अगर आपको धंग धंग का सकता है जो इसको अगे 170 175 तक लेके जा सकता है तो काउंटर वीक नहीं है लेकिन हा रिजल्ट के बाद अगर डिप मिलता है 150 से लेके 152 के बिच में वहाप एक बाइंग किया जा सकता है स्टॉप लॉस आपका 146 से 147 होना चाहिए तो ओवराल काउंटर की बात करूँ टेक्निकली स्ट्रॉंग है फंडामेंटल मुझे पता नहीं इसके क्या है फंडामेंटल जो भी है इसके देखा जाएगा रिजल्ट के बात क्या होता है रिजल्ट के बात जो मूव आता है मुझे फंडामेंटल मुव ni कौन अब अगर स्टेक्निकली पॉजिंश्शन बनानी ए वो ऐसी बना सकता है वो एक प्रडिक्शन कर रहा है और कुछ नहीं हुआ रहा है